हेला बच्चो क्या हाल चाल देशेज आपी गुपता यूर मैथ मेंटोर और इस ब्योडिफुल चैनल आफ यॉर्स आपी गुपता तो आपी गुपता तो आप्लिकेशन आफ डेरिवेटिवेटिव सम् केस चटिडी लेने वाले हैं तो चलिए जरा आज की क्लास स्टार्ट क आप यहां पर देख पा रहे हैं बच्चो हमारे इस कुष्चन में क्या बोला गया है फॉलोविंग इज़केश स्टॉडी टाइप कुष्चन विच्च कैरीज फाइफ सब पार्ट्स एंड यू नीड तो अटेंट एनी फोर सब पार्ट्स ठीक है हालाएं कि यहां पर मैं है तो सारे ही कुष्चन सॉल्व कराऊंगा चलिए काम शुरू करते हैं देखते हैं हमें क्या-क्या डाटा दिया गया है अब मैगजीन कंपनी सर्कुलेट्स इट्स मैगजीन और मंतली बेसिस इन सिटी ठीक है इट है जिस सिक्स थाउजंड रीडर्स और इट्स लिस्ट अब चलेक्ट अफिक्ष्ट चार्ज और रूपीज 3,000 और रीडर एन्वली ठीक है यानि हर रीडर से एक साल के लिए 3,000 रूपीज चार्ज किया जा रहा है अगे क्या बोला हुआ है दग कंपनी प्रोपोज़ेस तो इन्करीज त अन्नुल एक साल के तो इतने रूपए ले रही है यानि ये तो जो भी आएगा न रिजल्ट इतने रूपए कंपनी को एक साल में अपने रीडर से मिल रहे है ठीक है अब सुनना इसने क्या बोला कि कंपनी चाहती है अपने एन्वल सब्सक्रिप्शन को इन्क्रीज करना लेकिन अगर एक रूपीज का इन्क्रीज होगा तो एक सब्सक्राइबर भी discontinue हो जाएगा कहने का मतलब अगर मैं assume करूँ कि मान लो x rupees का increase हुआ तो x subscriber भी कम हो जाएंगे बच्चो देखो ये 3,000 rupees है ना है ना इसमें x rupees का increment हुआ तो यहाँ पर x subscriber भी discontinue हो जाएंगे तो अब यहाँ पर company का total जो revenue generate होगा वो कितना आएगा 6,000 minus x into 3,000 plus x बाद समझा रही है यह scenario question में दिया हुआ है आपके case study में जो case दिया है वो यह case है ठीक है अब आगे बढ़ते हैं देखते हैं हमें questions कैसे मिलने वाले हैं तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं पढ़ो जरा इन्हों ने बोला क्या है आप लोगों से यह कह रहा है suppose the magazine company increases rupees x वो तो मैंने पहले ही assume कर लिया था then the function rx which represents the earning of the company is given by तो मैंने यह बात आप लोगों को already explain कर दिया है कि अगर पहले 3000 रुपीज लिये जा रहे थे तो उसका revenue इतना बनता है ना क्योंकि 6000 customers हैं अब क्योंकि x रुपीज का increment हो रहा है है ना तो x increment होने पे इतने ही सब्सक्राइबर यहाँ पर decrease हो जाएंगे तो अब revenue यह बनेगा यह आपका आर ओफ एक्स है बच्चों बास समझा रही है तो यहाँ पर फस्ट पार्ट का option एक बार चेक कर लो यह रहा ठीक है बस काम खतम अब आगे बढ़ते हैं जरह सेकिंड पार्ट की तरफ चलते हैं तो यह रहा जी सेकिंड पार्ट और यहीं पर थर्ड पार्ट भी दे रखा है यहाँ पर इसने आपसे डेरिवेटिव फूच लिया है डी बाइडी एक्स ओफ आर एक्स ठीक है तो हमने यहाँ पर आर ओफ एक्स की वेल्यू क्या लिखी थी बच्चों तो हमने लिखा था इसका अगर में डेरिवेटिव स्टार्ट करूंगा यानि डी बाइडी एक्स ओफ आर ओफ एक्स अगर हम फाइंड करेंगे देखो यहाँ पर प्रोड़क्ट रूल अफ डेरिवेटिव लगा लो यह बाहर इसका डेरिवेटिव करोगे तो यहां से वन आ जाएगा ठीक है फिर यह वाला बाहर 3000 प्लस एक्स वाला बाहर इसका डेरिवेटिव करोगे तो यहां से माइनस वन आएगा अब इसको जरा सिंप्लिफाई कर लेते हैं तो यह 6000 माइनस एक्स और यह माइनस 3000 माइनस एक्स हो जाएगा क्योंकि माइनस वन से मल्टिप्लाई हो रहा है यह फा थर्ड पार्ट को भी लेते हैं, तो थर्ड पार्ट में इसने आपसे डबल डेरिवेटिव पूछा हुआ है, सेम फंक्शन का, चलो, इसका हम दुबारे से डेरिवेटिव कर देते हैं, यहां पर इसका तो 0 हो जाएगा, minus 2x का minus 2 into 1, यानी minus 2 आजाएगा, कहने का मतलब थर्ड का पहला ही option चेक कर लो, बच्चो, पहला ही option चेक कर लो, थर्ड का यह रहा जी, दन्यून हो, आब आगे बढ़ते हैं जलिए, next part को देखते हैं, यानी fourth part, यहां पर क्या बोला हुआ ह वोट इंक्रीज विल ब्रिंग मेक्सिमम अर्निंग फोर दा कंपनी यानि आपको न आर ओफ एक्स जो यहां पर दिया हुआ था आर ओफ एक्स जो भी हमने लिखा था उसको मैक्सिमाइज करना है तो एक्स की वैल्यू क्या होगी आपको यह बताना है इसके लिए मैं क्या करन 2000-2X खिक है बच्चों यानि 3000-2X को जीरो के लगते यहां से x की वैल्यू हम निकालेंगे 3000 अपोंट्व दैट मींस दैट मीस inspired क्या अएगी 3,000 अपोंट्व यानि 1500 आ जाएगा saint मींस अब इस exploring पर अगर आप cross check करना चाहें तो double derivative का जो sign है ना x की इस value पे वो negative होना चाहिए किसी को याद हो तो double derivative minus 2 आया था चलिए मैं दिखा देता हूँ यहाँ देख लो है ना तो double derivative minus 2 आया था मतलब x की value कुछ भी रहे ये तो less than 0 ही होगा ना तो अगर double derivative किसी point पे negative होता है तो वो जो point होता है न point of maxima होता है यानि x equal to 1500 will be point of maxima यानि इस point पे r of x will be maximum for the company तो इसका मतलब company को इतने rupees का ही increment करना चाहिए मतलब option d एक बार check करिए बात समझा रही है fourth का option d सही हो जाएगा अब आगे बढ़ते हैं जरा fifth part को भी लेते हैं तो fifth part में बोला गया है what will be the maximum value of r of x देखो r of x आपने लिखा क्या था याद है किसी को 6000 minus x और यहां पर था 3000 plus x तो अब आपको इसका maximum value बताना है यानि इसमें x की जग है 1500 आपको input करना पड़ेगा तो यहां पर यह क्या बनेगा यहां पर आपका बनेगा r of x, x is 1500 तो यह बनेगा 6000 minus x यानि 6000 minus 1500 यानि 4500 हो जाएगा यहां पर क्या बनेगा 3000 plus 1500 यानि यह भी 4500 ही आने वाला है मतलब देखो पहले तो 403 में लगा लो इसके बाद यहां 45 into 45 यानि 45 का square हो जाएगा 45 का square यानि 25 तो पहले लिख दो 5 into 4 यानि 20 यानि 2025 ठीक है आप इसको क्या सब्सक्राइब करना मुझे कमेंट करके बता देना फिलहाल अगर मैं आपने options को देखो तो यहां पर option A मुझे बिलकुल सही दिख रहा है यानि 5th part का option is सही हो गया ठीक है बच्चो अगर आप लोगों को यह books purchase करनी है तो कैसे purchase कर सकते हो देखो इसे तो Amazon पर ले सकते हो है ना math mission book इसमें क्या है chapter wise mcqs दे रखे है case study type के questions भी given है ठीक है बच्चो अगर आप लोगों ने यह book पहले purchase कर ली हो time पे अगस्त में या September में है ना तो अब आप लोग sample paper की practice कर सकते हो तो आपको यह वाली book purchase करनी चाहिए ठीक है तो यह वाली book तो Amazon पर मिल जाएगी लेकिन यह Amazon पर नहीं मिलेगी इसके लिए आपको मुझे WhatsApp करना पड़ेगा इस number पे ठीक है आप जैसे WhatsApp करेंगे आपको पूरी टेल भेज दी जाएगी कि किस तरीके से आपको यह book मिल सकती है अपने address पे ठीक है वच्चों आप इसी के साथ हम लोग आज का session wind up करते हैं चलिए मिलते हैं next lecture में be good